कानपुर से सपा विधायक इरफान सोलंकी हमारे साथ हैं। इरफान जी, क्या रहा आज बैठक?
देखिए, सबसे पहले तो जो हम लोगों ने चाहा, अब पिछली बार जब मिले थे हमने दिल की इच्छा भी यही थी कि akhilesh yadav जी हमारे साथ सदन में रहें और वही हुआ आज अल्हम्दुलिल्लाह। नेता प्रतिपक्ष के रूप में वो हमारे नेता चुने गए हैं और कल जब हम अट्ठाईस को हमारी शपथ होगी यानी विधायक होगी, जब उसके बाद नेता प्रतिपक्ष, और अब होगा मुकाबला एक नेता का एक नेता से, क्योंकि योगी जी को जवाब जो देंगे वो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री akhilesh yadav जी है नेता प्रतिपक्ष की उससे। और हम इस बार एक सौ ग्यारह और एक सौ सवा सौ आप जान लें उस संख्या में इस बार विपक्ष कमज़ोर नहीं है और विपक्ष उसी तरह धारेगा जैसे उनके सवाल होंगे वैसे ही हमारे जवाब होंगे। इस बार उल्टा होगा, सवाल वो करेंगे जवाब हम देंगे, क्योंकि उन्होंने झूठ बोल के सरकार तो बना ली है। अब सरकार कितने पहला मुझे लगता है शायद कैबिनेट होगा, क्योंकि मैं पिछली बार चार बार से जीत के आ रहा हूँ कि खुद सीएम साहब को नहीं मालूम था कि मंत्री कौन बनने जा रहा है। ये मुझे यकीन है, अब बाकी आप बताएं ना बताएं वो आपकी मर्जी है। खुद सीएम साहब को नहीं मालूम कि पीएमओ ऑफिस से मंत्री की लिस्ट कौन-कौन सी आने वाली है। और आप भी चौंके होंगे जो मंत्री की लिस्ट आई है, बहुत से वरिष्ठ नेता उसमें से लापता है, बहुत से ऐसे लोग। खैर भाग की बात है, जिसको भी ऊपर वाले ने चाह बन गया, पर खैर मुझे ये उम्मीद है कि इस बार शायद पाँच साल मुकम्मल न कर पाए अपनी सरकार।
अच्छा, क्या रणनीति रही?
रणनीति यही है कि हर बार ये होता है कि सरकार को दो तीन महीने दिए जाते हैं, वो चलाए, उसके बाद इस बार फर्स्ट डे क्योंकि कंटिन्यू है, आते ही उन्होंने गैस के दाम, पेट्रोल के दाम, डीजल के दाम सब बढ़ाई दिए हैं, तो जैसे ही हाउस चालू होगा वैसे ही उनके ऊपर हमला बोला जाएगा।
कौन कौन से मुद्दे तय किए?
महंगाई सबसे बड़ा महंगाई है, फिर जो उसके बाद जो भ्रष्टाचार बढ़ता चला जा रहा है, जिस तरह से अपराध बढ़ रहा है, आपने देखा होगा कानपुर के, क्योंकि मैं कानपुर से विधायक हूँ, होली वाले दिन बवाल हुआ, झूठ मूठ के लोग बवाल कर रहे हैं और पुलिस नसबंदक बनी हुई है। और आप देखिए जिस तरह से एमएलसीओ के पर्चे छीन लिए गए, अरे चुनाव तो लड़ रही है, हार जीत तो बात की बात है, अब पर्चे छीन लोगे, हमें पर्चे नहीं भरने दोगे, पड़ जाता है ना तानाशाही। और जिसने भी तानाशाही करी है, वक्ती तो अच्छा लगता है पर समय जब आता है तो समय बहुत बलवान होता है।
बहुत शुक्रिया। इरफान सोलंकी हमारे साथ हैं और उनका कहना है कि आ, मुद्दों पर जैसे ही सदन की शुरुआत होगी जनता के मुद्दों को लेकर संघर्ष किया जाएगा और अब की बार सदन का नज़ारा, वहाँ का जो तौर तरीका है, वहाँ का जो व्यवहार है, वो कुछ अलग ही नजर आएगा। कैमरा से हरिओम के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।